नमस्ते, Regional Flavours में आपका स्वागत है। वैसे तो खीर आपने बहुत बार खाई होगी, पर एक बार आप मेरे स्टाइल से इस खीर को बनाकर देखिए और आपको सारे पुराने तरीके फीके लगेंगे। चलिए इस खीर को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे आधा कप चावल। आप इसके लिए किसी भी चावल का प्रयोग कर सकते हैं और इसे अच्छे से दो बार धो लेंगे। मैं यहाँ पर बासमती चावल का प्रयोग कर रही हूँ। अगर आपको बासमती चावल नहीं पसंद है तो आप छोटे चावल भी प्रयोग कर सकते हैं। इसको धुलने के बाद हम उतना ही पानी इसमें डाल देंगे जितना हमने चावल लिया था, यानी कि आधा कप, और इसे भिगाकर कम से कम आधे घंटे के लिए रख देंगे। अब हम लेंगे 10 से 15 काजू और वन फोर्थ नारियल कटा हुआ। इसे हमें बिल्कुल महीन नहीं पीसना है, तो थोड़े टुकड़े रह जाए तो कोई बात नहीं। इसको पीसने के बाद हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और आधे घंटे के बाद जार में भीगा हुआ चावल डालकर उसे भी पीस लेंगे। जिस पानी में चावल भीगा हुआ था उस पानी को भी हम जार में डाल लेंगे और इसे पीस कर हम इसका दरदरा पेस्ट बना लेंगे। इसे ग्राइंड करके हम एक दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे और उसके बाद एक पैन को गर्म करके उसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच देसी घी। घी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम उसमें अपना पेस्ट डाल देंगे और आंच को धीमी करके उसे पकने देंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम एक कटोरी में लेंगे आधा कप दूध। दूध थोड़ा सा गिर गया है तो मैं इसे पोंछ लूंगी। इसको साफ करने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी 15 से 20 केसर के स्ट्रैंड्स और इसे ढककर थोड़ी देर के लिए रख देंगे। केसर वाले दूध को बनाने के बाद हम गैस को मध्यम पर कर लेंगे और इसे पकाएंगे। हम चावल को तब तक पकाएंगे जब तक इसका पूरा पानी सूख नहीं जाता, और जब इसका पानी सूख जाएगा तब हम इसमें धीरे-धीरे कर कर दूध डालेंगे। हम सबसे पहले इसमें आधा कप दूध डालेंगे और चावल को दूध के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि चावल की इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। जब इतने दूध को हम चावल के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे तब हम धीरे-धीरे करके इसमें डेढ़ कप दूध और डाल देंगे। हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालते जाना है और चावल को पकाते जाना है। जब चावल धीरे-धीरे करके दूध में पकता है तब इसका ये ज़बरदस्त स्वाद डेवलप होता है। दूध डालने के बाद हम इसको लगातार चलाएंगे ताकि चावल के लम्स ना बने और इसको हम एक बार मिलाने के बाद थोड़ा तेज़ चलाएंगे। और ये देखिए चावल अब दूध के साथ अच्छी तरह से मिल चुका है। अब हम इसमें पिसे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और ड्राई फ्रूट्स को डालकर हम इसे भी चावल और दूध के साथ मिला लेंगे। इसे मिलाने के बाद ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो हम इसमें और दूध डाल देंगे। इसमें हम एक कप दूध और डाल देंगे। इसमें मैंने दूध के साथ मलाई भी डाल दी है। यहाँ पर हमने कुल तीन कप दूध का प्रयोग किया है, तो आधा कप चावल के लिए हमें तीन कप दूध का प्रयोग करना है।
दूध को मिलाने के बाद हम इसमें डाल देंगे आधा कप चीनी। हम लोग थोड़ा हल्का मीठा खाते हैं तो मैं इसमें आधा कप चीनी डाल रही हूँ। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप इसमें पौना कप चीनी डाल दीजिए। चीनी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे one third cup fresh cream. यहाँ पर मैं बाज़ार वाली फ्रेश क्रीम का प्रयोग कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो घर पे मलाई निकाल कर उसे मिक्सी में एक बार चलाकर उसे भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हम चीनी और फ्रेश क्रीम को भी इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम इसे चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक हमारे चावल अच्छी तरह से हो नहीं जाते। और ये देखिए, हमारी खीर हमें जितनी गाढ़ी चाहिए उतनी गाढ़ी हो चुकी है। जिस चीज़ से आप खीर को चला रहे हैं, जब उस पर ये इस तरह से जमने लगे तो समझिए खीर आपकी अच्छी तरह से हो चुकी है और चावल भी यहाँ पर पक चुके हैं। अब हम इसमें अपना केसर वाला दूध डाल देंगे और इसे हम खीर के साथ मिला लेंगे। ये देखिए, हमारे खीर का रंग कितना सुंदर हो चुका है। केसर वाले दूध को मिलाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि खीर जब ठंडी होती है तो थोड़ी गाढ़ी और हो जाती है। और ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी कितनी बेहतरीन है। बहुत सारे लोग खीर को ठंडा खाना पसंद करते हैं, तो आप इसे थोड़ी देर ठंडा कर लीजिए और उसके बाद सर्व कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो।